हालो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हमरे यूटूब चैनल चोपडा एजुकेशन और मैं हूँ हरसाई चोपडा दोस्तो काफी स्टुडेंट इस कन्फूजन में थे कि नी 2020 की एक्जाम पैटरन वैशेडूल में किसी प्रकार की कोई चेंजिंग होगी क्या तो ये नेशनल टेस्टिंग एजनसी के डारेक्टर विनीत जोशी ने सफस्ट कर दिया है कि नी 2020 के एक्जाम पैटरन वैशेडूल में कोई किसी प्रकार की चेंजिंग नहीं होगी अभी नी 2021 से नीट एक्जाम जेई मैन की तरह साल में दो बार आयोजित करनी की प्लानिंग चल रही है स्वास्ते मंत्राले इस पर विचार कर रहा है लेकिन ये 2021 से होगी नीट 2020 एक्जाम पैटरन वैशेडूल में कोई किसी प्रकार की चेंजिंग नहीं होगी ये जो आप अमर उजला का 17 अक्टूबर 2019 का आर्टिकल देख रहे हैं इसमें लिखा है जेई मैन की तरह नीट को भी साल में दो बार आयोजित करनी की तयारी तो साल में दो बार होगी नीट खास बाते हैं जेई मेन की तरह नीट को भी साल में दो बार करवाने की चल रही है तैयारी दूसरा पॉइंट है स्वास्ते मंत्रालग कर रहा है प्रस्ताव पर विचार इसमें आगे लिखा है कि नीट भी जेई मैन की तरह साल में दो बार आयोजित की जाने की तयारी चल रही है परिक्षा आयोजित करने वाले संस्ता NTA के निदेशक विनीत जोसी ने इस समंध में जानकारी दी है विनीत जोसी ने बताया है कि हमें देश बर से बड़ी संख्या में विद्यार्थियों वए शिक्षकों ने संदेश भेजा है वे चाते हैं कि जेई मैन की तरह नीट भी साल में दो बार आयोजित की जाए हालांकि यह योजना अभी सुरुवाती चरण में है केंद्रिय स्वास्ते मंत्राले से इस समंध में मनजूरी मिलने के बाद ही हम इस पर आगे का काम सुरू करेंगे उन्होंने बताया है कि फिलाल नीट 2020 की परिक्षय के पैटरन या सेडूल में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं किया जाएगा अगर नीट को साल में दो बार करने की योजना को नजदी की भविस्य में मनजूरी मिल जाती है तो भी 2020 में होने वाली MBBS प्रवेश परिक्षय नीट पर इसका प्रभाव नहीं होगा यह 2021 से ही लागू किया जाएगा तो दोस्तों नीट 2021 से साल में दो बार कंड़ेक्ट होने की नीट की संबावना है लेकिन नीट 2020 तीन मई 2020 को एक ही बार होगी एकजाम पैटरन में कोई चेंजिंग नहीं होगी आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्रावव करके बैल आइकोन अवस्य प्रेस करें वीडियो को लाइक वे ज्यादा से जादा शेयर करें क्यूंकि इस परकार की information हम लेकि आते रहते हैं मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नई वीडियो में तब तक मिलते हैं जै हिंद